स्वागत है आप सबका हमारे YouTube channel freedom affective study में। आज हम लोग पढ़ेंगे कक्षा पाँच गणित अभ्यास दो जोड़ घटाव भाग तीन। भाग दो तक पढ़ चुके हैं हम लोग, तीसरे सवाल तक। आज हम लोग भाग चार पढ़ेंगे। इसमें पहला जो चौथा सवाल दिया हुआ है कि सात अंकों की सबसे बड़ी और सबसे छोटी संख्या का अंतर निकालो। सात अंकों की सबसे बड़ी और सबसे छोटी संख्या का अंतर निकालना है, फिर उसमें छः अंकों की सबसे बड़ी संख्या को जोड़कर योगफल ज्ञात करना है, योगफल लिखना है। तो सबसे पहले हम लोग इसको सॉल्व करते हैं। तो पहले लिखेंगे सात अंकों की, ठीक ना, सात अंकों की, अंकों की सबसे बड़ी, ठीक ना, सबसे बड़ी संख्या, बड़ी संख्या। सात अंकों की सबसे बड़ी संख्या क्या होती है हमारी, सात ठे हम लोग नौ लिख देंगे। जब भी बड़ी की बात करता है तो नौ। अगर बोला जाए कि एक से नौ तक, मतलब जीरो से लेकर के, मतलब ऐसा लिख दे रहा हूँ मैं समझाने के लिए, देखिए जीरो से लेकर के एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक ना, छः सात और आठ और नौ, इसमें सबसे बड़ी संख्या क्या है, सबसे बड़ी संख्या क्या है, नौ, इसलिए नौ। अब जितना संख्या बोला उतना संख्या हम लोग लिख देंगे, इत, उतनी बार लिख देंगे नौ को। तो एक दो तीन चार पाँच छः और सात, ये सात अंकों की सबसे बड़ी संख्या हो गई। अब लिखते हैं छोटी, ठीक है ना, तो सात, ठीक है ना, ये हो जाएगा सात, सात अंकों की, अंकों की सबसे छोटी संख्या, यहाँ पे लिखेंगे सबसे छोटी संख्या, छोटी, ठीक है, संख्या। तो सबसे छोटी संख्या आप देखिए कैसे लिखते हैं। सबसे छोटी संख्या इसमें क्या दिख रहा है, जीरो। तो जीरो को अगर सात बार लिखेंगे तो कोई मतलब तो होता नहीं है, इसलिए इसको सबसे छोटी सात अंकों की संख्या बनाने के लिए एक लिख लेंगे और उसके बाद जीरो अगर लगाएंगे तो उसका मतलब बनेगा। इसका मतलब एक लिख के और कितना जीरो लगा देंगे, छः, मतलब एक दो तीन चार पाँच छः हो गया हमारा। बोला है अंतर लिखो, तो यहाँ पे क्या कर लेंगे हम लोग, अंतर क्या हो जाएगा हमारा, अंतर। अब अंतर का मतलब क्या होता है, घटाना। तो यहाँ पे घटाने का चिन्ह लगा दीजिएगा, ठीक है ना, मैं इक्वल लगाया हूँ, थोड़ा दूर लिखिएगा आप लोग, साइड में लिख के यहाँ पे घटाने का चिन्ह लगा दीजिएगा और घटाने का चिन्ह लगा घटाइएगा। तो देखिए नौ में से अगर मतलब जीरो जाएगा तो कितना बचेगा हमारा, नौ। नौ में से कुछ भी घटाते हैं, अगर जीरो घटाते हैं तो क्या हो जाएगा हमारा, नौ ही रहेगा। नौ में से जीरो, जीरो घटाएंगे नौ, फिर नौ, फिर नौ, फिर नौ और फिर या नौ में से एक जगह कितना बचेगा, आठ। तो ये हो जाएगा हमारा इतना, ठीक है ना, अंतर हो गया। अब एक चीज और बोला है, फिर उसमें मतलब इसमें किसमें बात कर रहा है, इसमें की बात कर रहा है, ठीक है ना। फिर उसमें छह अंकों की बड़ी संख्या जोड़कर योगफल ज्ञात कीजिए। तो अब लिखेंगे फिर से इसमें छह, ठीक है ना, अंकों की, छह अंकों अंकों की बड़ी संख्या, बड़ी, ठीक है ना, संख्या। तो छह अंकों की बड़ी संख्या इसमें क्या हो जाएगी, हमने बड़ी संख्या के लिए क्या बताया था, नौ लिखते हैं। बड़ी संख्या क्या है, नौ। कितने नौ लिखेंगे, छह, मतलब एक दो तीन चार पाँच छः। बोला है कि बड़ी संख्या लिखकर जोड़ दो, तो यहाँ पे लिखेंगे योगफल तब हो जाएगा हमारा योग, ठीक है ना, फल, योगफल क्या बन जाएगा हमारा, तो योगफल हो जाएगा नौ, सॉरी आठ दिया हुआ है, फिर नौ दिया हुआ है, फिर नौ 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 और नौ, इतना नौ दिया हुआ है। जोड़ना है, हमने बोला है कभी भी जोड़ने के लिए जब भी जो संख्या लिखते हैं या घटाने के लिए उसको इस साइड से लिखते हैं। तो नौ कितना, नौ छः है तो एक हो गया, दो हो गया, तीन हो गया, चार पाँच और छः, और जोड़ना है तो जोड़ लगा दीजिएगा चिन्ह, और उसके बाद जोड़ दीजिए। तो जोड़ते हैं हम लोग, नौ और नौ जोड़ोगे तो कितना हो जाएगा हमारा, नौ नौ अट्ठारह, नौ नौ अट्ठारह एक हासिल कितना हो जाएगा उन्नीस, नौ नौ अट्ठारह एक हासिल कितना हो जाएगा उन्नीस, नौ नौ अट्ठारह एक हासिल कितना हो जाएगा उन्नीस, नौ नौ अट्ठारह एक हासिल उन्नीस, नौ नौ अट्ठारह एक उन्नीस, और आठ एक हासिल कितना हो जाएगा हमारा नौ। तो फिर से वो संख्या क्या बन जा रही है हमारी, मतलब कि ये बन जा रही है, मतलब नौ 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 और ये आठ, ठीक है। तो इस तरीके से इस सवाल को हम लोगों को करना था, ठीक है। और ये वीडियो मैं फिर से एक बार बोलना चाहूँगा कि जो भी बच्चे नवोदय के लिए तैयारी करना चाहते हैं वो बिल्कुल ही इस वीडियो को देखेंगे और अपने दोस्तों में भी शेयर करेंगे, ठीक है ना, अपने दोस्तों में भी शेयर करेंगे। वैसे तो ये क्लास का सिलेबस है या आप लोग की किताब का सिलेबस है, इसको पढ़ लेंगे तभी जाके नवोदय का जब भी मैं मैथ पढ़ाऊँगा या रीजनिंग पढ़ाऊँगा तो बहुत सारी चीज़ों को आप लोगों को समझ में आएगा। तो इसको ध्यान से आप लोग पढ़ते जाइए, ठीक है ना, और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करिए। अब चलते हैं हम लोग इसके अगले सवाल, पाँचवें सवाल पर। पांचवा सवाल हमारा दिया हुआ है कि दो संख्याओं का योग इतना दिया हुआ है, मतलब दो संख्याओं का योग इतना है, एक संख्या इतनी है तो दूसरी संख्या ज्ञात करनी है। अब देखिए पिछले सवाल में, पिछले वीडियो में हमने बताया था, पिछले वीडियो जा करके देख लीजिएगा अगर नहीं देखेंगे तो इस सवाल को समझने में बहुत ही आसानी हो जाएगी और बहुत जल्दी कर पाएंगे। देखिए दो संख्याओं का योग इतना दिया हुआ है और एक संख्या इतनी दी हुई, दूसरी संख्या ज्ञात करना। अब योग दिया हुआ है तो हमने बताया था कि जब भी योग दिया रहेगा तो योग में से क्या करते हैं हम लोग, इसको घटा देते हैं, एक संख्या को घटा देते हैं। और जब भी अगर अंतर दिया होता कि दो संख्याओं का अंतर इतना है तो हम लोग क्या कर देते हैं, दोनों संख्याओं का आपस में जोड़ देते हैं। लेकिन दिया हुआ है कि योग दिया हुआ है तो दूसरी संख्या निकालने के लिए तो डायरेक्टली लिखेंगे दूसरी संख्या बराबर, यहाँ पे लिखिएगा दूसरी, ठीक है ना, दूसरी संख्या बराबर, दूसरी संख्या बराबर, ठीक है ना, क्या लिखेंगे हम लोग, संख्याओं का योग, दोनों संख्याओं का योग, दोनों संख्याओं का योग, संख्याओं, मैं डायरेक्ट कर रहा हूँ, ये पिछली बार जैसे बताया था वैसे भी कर सकते हैं, ठीक है ना, जो अंतर वाला था। तो दो संख्याओं का यहाँ पर हो जाएगा, दो, दूसरी संख्या बराबर दोनों संख्याओं का योग, दोनों संख्याओं का संख्या का योग, ठीक है ना, योग, और यहाँ पर हो जाएगा माइनस, दोनों संख्याओं का योग माइनस, यहाँ पर हो जाएगा एक संख्या, एक संख्या। माइनस क्यों कर रहे हैं, क्योंकि योग दिया हुआ है संख्या, तो यहाँ पे दूसरी संख्या, दोनों संख्याओं का योग
यदि आप लोगों को हमारी यह वीडियो अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें।
कितना दिया हमारा, आठ दिया हुआ है, छह दिया हुआ है, नौ दिया हुआ है, तीन दिया हुआ है, दो दिया हुआ है, जीरो दिया हुआ है, एक दिया हुआ है। अंतर इसमें से इसको कर लेंगे तो यहाँ पे जाएगा तीन आठ, यहाँ पे चार, यहाँ पे जगह छः चार और एक तीन, ठीक है। अब घटाते हैं, नंबर पहले काउंट कर लेंगे। अगर ऐसे कभी भी घटाते हैं डायरेक्टली लिख के नहीं घटाते हैं, साइड में आप चाहें तो इसको लिख के इसमें से घटा सकते हैं, लेकिन अगर, अगर मान लीजिए नहीं लिखना चाहते हैं और डायरेक्ट घटाना चाहते हैं तो ऐसे पहले चेक करते हैं। एक दो तीन चार पाँच छः सात संख्या है, एक दो तीन चार पाँच छः सात संख्या, सात सात है, आराम से आप घटाते जाइए। यहाँ बच गया एक, ये एक है, एक में से तीन जाएगा नहीं तो एक हासिल दे देगा, तो यहाँ पे कितना बचेगा, ये इससे हासिल नहीं ले पाएगा तो ये इसके पास जाके इससे हासिल लेगा तो ये दस हो जाएगा। फिर ये दस वाला इसको एक दे देगा तो यहाँ नौ बचेगा, यहाँ पे ग्यारह हो जाएगी, ग्यारह में से तीन गया कितना बचेगा हमारा आठ, ग्यारह में से तीन गया कितना बचेगा आठ। अब बच गया यहाँ पे नौ, क्योंकि हासिल दे चुका है ना इससे लेकर के, तो यहाँ पे नौ, नौ में से एक जाएगा कितना बचेगा हमारा आठ, नौ में से एक जाएगा आठ। अब ये तो हासिल इसको दे चुका है ना तो एक बचेगा, एक बचेगा, और ये इससे फिर लेगा तो कितना हो जाएगा हमारी ग्यारह, ग्यारह में से चार जाएगा तो कितना बचेगा हमारा सात, ग्यारह में से चार जाएगा कितना बचेगा हमारा सात। अब बच गया हमारा कितना यहाँ पे दो, अब दो में से यहाँ पे छः तो जाएगा नहीं, तो यहाँ पे ये दो, दो में से छः जाएगा नहीं तो यहाँ पे एक हासिल इससे लेगा तो यहाँ पे जाएगा बारह, बारह में से छः जाएगा तो कितना बचेगा हमारा छः, बारह में से छः जाएगा कितना बचेगा छः। अब बच गया यहाँ पे आठ, यहाँ बच गया आठ, कितने नंबर पे है ये, एक दो तीन चार पांचवें नंबर पे, तो पांचवें नंबर भी यहाँ ध्यान से देंगे, एक दो तीन चार पांचवें नंबर, तो यहाँ बच गया आठ, आठ में से चार जाएगा कितना बचेगा हमारा चार, ठीक है ना, आठ में से चार जाएगा कितना बचेगा हमारा चार। अब छठे नंबर को देखिए, यहाँ पे छठे नंबर पे क्या हमारा छः, अब छः में से आठ तो जाएगा नहीं तो ये इससे हासिल लेगा तो कितना हो जाएगा सोलह, सोलह में से आठ जाएगा कितना बचेगा हमारा आठ, लेकिन जब ये इसको हासिल लिए तो यहाँ बच गया सात, सात में से अगर तीन जाएगा कितना बचेगा हमारा चार। तो इस तरीके से इसको हम लोगों को यहाँ पे करना था और यही इसका क्या हो जाएगा आंसर। तो ये जो इसका आंसर निकल के आ जाएगा वो हो जाएगा अड़तालीस छियालीस और अड़तालीस छियालीस सात सौ अट्ठासी, अड़तालीस छियालीस सात सौ अट्ठासी, ये इसका क्या हो जाएगा आंसर। जो पिछला सवाल तीसरा सवाल था उसको फिर से एक बार हम दिखा देते हैं आप लोगों को। जो हम लोग पिछले वीडियो में उस सवाल को देखे थे वो सवाल है हमारे पास, देख लीजिए। पिछले वीडियो में हमने बताया था इस सवाल को कि यहाँ पे दो संख्याओं का अंतर, दो संख्याओं का अंतर, एक छोटी संख्या इतनी है बड़ी संख्या इतनी है, तो दोनों संख्याओं का अंतर के लिए हम लोग क्या कर दिए थे, योग कर दिए थे। लेकिन यही सवाल अगर इसमें बात करते हैं इसमें, तो ये क्या दिया था योग, तो इसमें क्या कर दिए अंतर, ठीक है ना। तो जस्ट वही करना होता है, अगर योग देगा तो अंतर कर देंगे, अंतर देगा तो योग कर देंगे, ठीक है ना। इसमें थोड़ा डिटेल्स में बताऊँ, जा करके वीडियो देख लीजिएगा, ये सवाल समझ में आ जाएगा, ठीक है ना। अब देखिए इसको अगर चाहें तो योग वाले को अंतर ऐसे भी डायरेक्टली लिख सकते हैं। इसमें देखिए बड़ी संख्या दिया हुआ है तो लिखेंगे डायरेक्टली कि बड़ी संख्या बराबर, यहाँ पे लिख सकते हैं कि बड़ी संख्या बराबर, यहाँ पे दोनों संख्याओं का अंतर प्लस छोटी संख्या, ऐसे भी लिख सकते हैं, ठीक है ना। डायरेक्ट इसको लिख करके और यहाँ पे जोड़ दीजिएगा, आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से इस सवाल को करिएगा। मेरा मेन मकसद है आप लोगों को गणित अच्छे से सिखा देना, ताकि मैं जब भी अगर नवोदय का पढ़ाऊँ तो आप लोगों को कोई दिक्कत ना हो। तो इसको ध्यान से देखिए, समझिए और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करिए, ठीक है ना। जब मैं उसको पढ़ाऊँ तो कम से कम वहाँ पे 200-300 बच्चे रहेंगे तभी अच्छा लगेगा, ठीक है ना, क्योंकि बहुत ज़्यादा मेहनत करना पड़ेगा उस वीडियो के लिए। तो क्योंकि उसमें तीन सब्जेक्ट को पढ़ाना होगा मुझे, मैथ ही पढ़ाना होगा, रीजनिंग भी पढ़ाना होगा, Hindi भी पढ़ाना होगा, या Hindi के लिए मैं दूसरा टीचर अगर रख लेता हूँ तो उस समय की बात उस समय है, अगर मैं पढ़ाता हूँ तो उसमें बहुत ज़्यादा मेहनत करना पड़ेगा। आप लोग उसको बस देखते रहिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करिए ताकि बहुत सारे लड़के इसका लाभ ले सकें।